बरसात का मौसम स्टार्ट हो चुका है और सभी दूर थोड़ी थोड़ी सी बारिशें भी स्टार्ट हो गई और इस मौसम में हमें गर्मा गर्म कुछ खाने का मन करता ही है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ उड़द की दाल और moong की दाल से बनने वाली बहुत ही टेस्टी सी मज़ेदार सी रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आधा कप moong दाल ली है और आधा कप urad dal. बस अच्छी तरीके से हमें इसे दो से तीन बार पानी से वॉश करना है और फिर हम इसे चार घंटे के लिए भिगो के रख देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए, फूल जाए। तो मैंने इसे चार घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। ये आप देख ही सकते हैं अच्छी तरीके से यहाँ पे सॉफ्ट हो चुकी है। जो भी एक्स्ट्रा वाटर है मैंने यहाँ पे इसका हटा दिया है। अब मैं इसे यहाँ पे एक मिक्सर में, मिक्सर जार में यहाँ पे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो दोनों दालें मैंने यहाँ पे एक साथ ही पीस रही हूँ। बस थोड़ा सा पानी हम डालेंगे और इसे अच्छा सा यहाँ पे पीस लेंगे। तो पानी का हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है क्योंकि बैटर हमें यहाँ पे हल्का सा गाढ़ा ही रखना है। तो ये आप देख ही सकते हैं मैंने यहाँ पे पीस के रेडी कर लिया है। अब मैं इसे यहाँ पे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब हम इसे यहाँ पे एक विस्कर की हेल्प से अच्छी तरीके से फेंटेंगे। तो हमें इसे एक ही डायरेक्शन में फेंटना है और समथिंग समथिंग पाँच से सात मिनट हमें इसे फेंटना ही है। फेंटने से क्या होगा, एक तो हमारा बैटर हल्का हो जाएगा, लाइट हो जाएगा और जो भी हम नाश्ता यहाँ पे बनाएंगे वह बहुत ही फ्लफ़ी सा और जालीदार बनेगा। तो बैटर भी यहाँ पे फूल चुका है। तो अभी मैं यहाँ पे इस रेसिपी के लिए आधा ही बैटर का यूज़ कर रही हूँ, आधा बैटर मैं यहाँ पे रख रही हूँ। अब इसमें मैंने यहाँ पे लिया है एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स का यूज़ कर रही हूँ और कुछ धनिया पत्ती डाल देंगे हम यहाँ पे चॉप की हुई। तो आप यहाँ पे कटे हुए प्याज भी डाल सकते हैं या फिर और कोई वेजेस आप खाना पसंद करते हैं इसके साथ में तो वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। अब इधर मैंने यहाँ पे एक पैन में अच्छा सा तेल गर्म करने के बाद में बस अब हम इसे दूरी दूरी पे यहाँ पे छोड़ रहे हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी हल्की सी बड़ी साइज़ में इसे बना रही हूँ। तो आप देख ही सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे इसे छोड़ा है, ड्रॉप करा है, बस वैसे ही ये यहाँ पे कितना अच्छे से फूल चुके हैं। तो ये हमने बैटर जो अच्छा सा फेंटा था ना, बस उसी कारण से ये देखिए कितना अच्छा सा यहाँ पे फूल के रेडी हुए हैं। बस उलटते पलटते हुए हम अच्छा सा इन्हें गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो इनका अच्छा सा यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है। तो चले अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलना और इसी तरीके की और भी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलना। तो अच्छा सा कलर इनका आ चुका है। तो ये सभी पीसेस मैंने इसी तरीके से यहाँ पे बना के रेडी कर लिए हैं। तो मैं आपको एक पीस तोड़ के बता रही हूँ कि अंदर से कितना सॉफ्ट है, फ्लफ़ी है और जालीदार है।